हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? I hope अच्छे होंगे। जैसा कि हम लोग का microbiology का सीरीज चल रहा है इस चैनल पे, हम लोगों ने microbiology में उसका इंट्रोडक्शन देखा था, bacteria का क्लासिफिकेशन देखा था फ्लैजेला के बेसिस पे और उसके शेप के बेसिस पे। उसके बाद उसके आगे हमने उसमें उसका स्ट्रक्चर देखा था, उसकी सेल स्ट्रक्चर को। उसके बाद हमने उसमें न्यूट्रिशन देखा था कि वो न्यूट्रिशन कैसे करते हैं। अब उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम लोग bacteria में reproduction को देखेंगे। अगर आप लोगों ने वो microbiology की वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ चैनल पे जाइए और उसको देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा उसको शेयर करिए। ओके, चलिए हम लोग इस इस टॉपिक को देखते हैं। Reproduction in bacteria. Bacteria में reproduction कैसे होता है? Bacteria में reproduction थ्री टाइप से होता है, वेजिटेटिव reproduction, एसेक्सुअल reproduction और जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। इनमें कोई रियल सेक्सुअल reproduction नहीं पाया जाता है, तो उसकी जगह पे जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होता है। उसी को जीन रीसफलिंग कहते हैं या शॉर्ट ऑफ reproduction कहते हैं। वेजिटेटिव reproduction जो होता है वो बाइनरी फिजन के द्वारा होता है या बडिंग के द्वारा होता है। बाइनरी फिजन का मतलब होता है कि बॉडी, बॉडी का टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाना। बडिंग का मतलब होता है एक छोटा सा आउटग्रोथ निकलना बॉडी में और वही बॉडी से डिटैच्ड होके नया bacteria बना लेता है। एसेक्सुअल reproduction जो होता है वो कई टाइप से होते हैं, जैसे कि पहला टाइप है इंडोस्पोर फॉर्मेशन। इंडोस्पोर जो होता है उसमें कैल्शियम डिप्लोकोलिनिक एसिड प्रेजेंट होता है। ये हाईली रेसिस्टेंट होता है हीट और टेम्परेचर के लिए और ये ऑर्गन ऑफ पेरिनेशन की तरह कार्य भी करता है। उसके बाद होता है दूसरा एसेक्सुअल reproduction सिस्ट फॉर्मेशन के द्वारा, ये, अ, क्लोस्ट्रीडियम टिटैनी में होता है। थर्ड जूस्पोर के द्वारा होता है जो कि राइजोबियम के स्पीसीज में देखा जाता है। नेक्स्ट है कोनिडिया। कोनिडिया का फॉर्मेशन भी इसमें होता है। ये फिलामेंटस bacteria में देखने को मिलता है, जैसे कि एक्टिनोमाइसिटीज क्लास में, यानी कि फ्रैंकिया में। हम लोगों ने कल फ्रैंकिया के बारे में पढ़ा था कि ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन के फॉर्म में रहता है नॉन लेग्यूमिनस प्लांट में। वो नॉन लेग्यूमिनस प्लांट कौन से हैं? एल्नस है, अमेरिका है और कैजुरीना है। ठीक, उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन के बारे में। जो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होता है वो थ्री टाइप से होते हैं, एक ट्रांसफॉर्मेशन, एक कॉन्जुगेशन और एक ट्रांसडक्शन। ट्रांसफॉर्मेशन जैसा कि नाम से पता चल रहा है, ट्रांसफॉर्म यानी कि ट्रांसफर होना, यानी डीएनए मटेरियल का एक bacteria से दूसरे bacteria में ट्रांसफर होना। Transfer of a DNA from one, one bacterium to another bacteria by unknown mechanism, यानी कि इसका कोई मैकेनिज्म पता नहीं है लेकिन ट्रांसफर हो जाता है जेनेटिक मटेरियल का। ये इसको सबसे पहले प्रूफ किया था ग्रिफिथ ने। किसमें प्रूफ किया था? स्टेफिलोकोकस न्यूमेनी में। नेक्स्ट है कॉन्जुगेशन। कॉन्जुगेशन डिस्कवर किया गया था लेडरबर्ग और टॉटम के द्वारा ई कोलाई में, और इसमें कॉन्जुगेशन ट्यूब बनता है जिसमें कि जो एफ प्लस सेल्स होते हैं यानी कि मेल bacteria जो होता है वो फीमेल bacteria यानी कि एफ माइनस bacteria के द्वारा कॉन्जुगेशन ट्यूब से अटैच हो जाता है और अपने जेनेटिक मटेरियल को फीमेल में ट्रांसफर कर देता है।
नेक्स्ट है ट्रांसडक्शन। ट्रांसडक्शन को डिस्कवर किया था जिंडर और लीडरबर्ग ने। जो ट्रांसडक्शन का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पिछले ईयर में पीजीटी के एग्जाम में पूछा गया था कि ट्रांसडक्शन को किसने डिस्कवर किया है, तो जिंडर और लीडरबर्ग ने डिस्कवर किया है। किसमें डिस्कवर किया है? साल्मोनेला टाइफिन्यूरियम में। ये एक प्रकार का बैक्टीरियोफेज वायरस पे इन्होंने देखा था, यानी कि जो बैक्टीरियोफेज वायरस होता है उसके द्वारा एक bacteria से दूसरे bacteria में ट्रांसडक्ट कर दिया जाता है जेनेटिक मटेरियल को। ये था जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन के बारे में। कुछ टर्मिनोलॉजी होता है जेनेटिक रिकॉम्बिने जीन से रिलेटेड, जो bacteria में जीन पाए जाते हैं उनसे रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजी होता है, उसको भी हम लोग देखते हैं। जैसे कि पहला टर्मिनोलॉजी है ईपीसोम। ईपीसोम क्या होता है? Integration of F plasmid with main genome is known as a episome. यानी कि जो bacteria में एफ प्लाज्मिड होता है उसका मेन जीनोम के साथ अगर इंटीग्रेशन हो जाता है तो उसी को ईपीसोम कहते हैं। देखिए जो रेड कलर से दिखाया गया ये मेन प्लाज्मिड है और जो ब्लू कलर से है वो एफ प्लाज्मिड है। दोनों का इंटीग्रेशन ही क्या कहलाता है? ईपीसोम कहलाता है। एच एफ आर सेल क्या होते हैं? हाईली फ्रिक्वेंसी डोनर सेल, यानी कि the cell containing episome is called as H F R cell. ऐसे सेल जिनके पास ईपीसोम होता है उसी को एच एफ आर सेल कहते हैं। F F prime super male, यानी कि इसको एफ प्राइम या सुपर मेल कहते हैं। ये एग्जाम में आया हुआ था इस बार के पीजीटी में, एफ प्राइम के एफ प्राइम से रिलेटेड कॉन्जुगेशन के बारे में। अभी हम आगे इसके देखेंगे कि उससे क्या रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक, पहले हम एफ प्राइम या सुपर मेल को समझते हैं कि सुपर मेल या एफ प्राइम क्या होता है। Main genome plus some part of F plasmid and F plasmid plus some part of a main genome in a cell. यानी कि कोई एक सेल है उसमें मेन प्लाज्मिड जो होता है वो एफ प्लाज्मिड से इंटीग्रेट हो जाए और जो एफ प्लाज्मिड होता है वो मेन प्लाज्मिड से इंटीग्रेट हो जाए, और इस तरीके से जो सेल बनता है उसी को सुपर मेल कहते हैं। यानी कि मेन प्लाज्मिड और एफ प्लाज्मिड, एफ प्लाज्मिड और मेन प्लाज्मिड, ठीक, ये सुपर मेल है। अब आता है कॉन्जुगेशन टाइप। यहीं से क्वेश्चन बना था पिछली बार के टीजी, टी, सॉरी, टीजीटी में नहीं बना था, पीजीटी में बना था कि एफ प्राइम और एफ माइनस के बीच में जो कॉन्जुगेशन होता है वो किस प्रकार का कॉन्जुगेशन होता है, यानी कि सेक्स डक्शन के बारे में पूछा था कि what is a sex duction, ना कि कॉन्जुगेशन। उसमें पूछा था कि सेक्स डक्शन किन के बीच में होता है, एफ प्लस एफ माइनस के बीच में, ईपीसोम और एच एफ आर सेल के बीच में, एफ़ प्राइम और एफ़ माइनस के बीच में। तो यही चीज़ यहाँ पे हमें देखना है। नॉर्मल कॉन्जुगेशन तो हमें पता है एफ़ प्लस और एफ़ माइनस के बीच में होता है, लेकिन एफ डक्शन और सेक्स डक्शन क्या होता है? एफ़ प्राइम यानी कि सुपर मेल का मेल के साथ जो कॉन्जुगेशन होता है, या एच एफ़ आर सेल का जो मेल के साथ कॉन्जुगेशन होता है, उसी को एबडक्शन और सेक्सडक्शन कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट अप कर लीजिएगा और इसको अच्छे से देख लीजिएगा, ओके। ये था bacteria में reproduction, जिसको हमने देख लिया है कि इसमें किस प्रकार से reproduction होता है और कैसे ये रिप्रोड्यूस करके अपने नंबर्स को इंक्रीज करते हैं। अब हम लोग अगले लेक्चर में इसके इम्पोर्टेंस को पढ़ेंगे, यानी कि bacteria का इम्पोर्टेंस क्या है, उसकी एक्टिविटी के बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you.